हेलो एवरीवन, आज हम कर रहे हैं आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक मानव हृदय, हार्ट। इस ये कैसे कार्य करता है और शरीर में इसका इसकी क्या भूमिका है। क्वेश्चंस हमारे आ जाते हैं एग्ज़ाम में, वो सब आज हम कवर करेंगे। ये आपके सामने है इसका चित्र, इनके नाम लिखे हुए हैं सारे और इसी को आज हम डिटेल में पढ़ेंगे। पहले बुक का देख लेते हैं कि बुक ने क्या इसकी परिभाषा दी हुई है, फिर हम अपनी <clears throat> बताते हैं। हृदय एक वह अंग है जो रक्त द्वारा पदार्थों के परिवहन के लिए पंप के रूप में कार्य करता है। हृदय क्या है? एक पंपिंग मशीन के रूप में कार्य करता है। और क्या पंप करता है? वो रक्त पंप करता है हमारे सारे शरीर में। यह निरंतर धड़कता रहता है, यह धड़कता रहता है। एक मानव हृदय की नॉर्मल मतलब एवरेज वो धड़कन एक मिनट में वो <clears throat> साठ से नब्बे बार धड़क लेता है, साठ से लेकर नब्बे बार नब्बे बार तक। <clears throat> हृदय चार कक्षों में बटा होता है। ऊपर के दो कक्ष आलिंद कहलाते हैं और नीचे के दो कक्ष निलय कहलाते हैं। ये जो ऊपर के दो कक्ष हैं ये ये अलिंद कहलाते हैं और जो ये नीचे वाले कक्ष हैं इनको कहते हैं निलय। तो चलिए ये तो हो गई बुक की परिभाषा। अब इसको और थोड़ा डिटेल में जाते हैं और इसके डायग्राम पे थोड़ा फोकस करते हैं। पहले इनके नाम देख लेते हैं। तो जो हमारे ऊपर वाला है, कक्ष है इसको कहते हैं हम दाया आलिंद, और जो ऊपर वाला साइड साइड वाला है इसको कहते हैं बाया आलिंद। बाईं तरफ वाले को कहते हैं बाया आलिंद और दाएं तरफ वाले ये ऊपर वाला हो गया दाया आलिंद। नीचे वाले को कहते हैं दाया निलय और नीचे वाले हमारे साफ रक्त वाले हिस्से को कहते हैं बाया निलय। तो इनके नाम हो गए। ये है हमारे ऊपर महाधमनी। महाधमनी क्या होती है? शुद्ध रक्त को सारे में फैलाती है, सारे शरीर में। फुफ्फुस धमनी ये क्या करती है? ये जो हमारा अशुद्ध रक्त है उसे फेफड़ों में पहुंचाती है साफ होने के लिए। तो सबसे पहले क्या होता है, हमारा रक्त जो हमारा अशुद्ध रक्त होता है हमारी बॉडी का, हमारी सेल्स में जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है, जो हमारे यूज़ करने के लायक नहीं होता या फिर यूज़ करना उसको, यहाँ से वो आता है हमारा अशुद्ध रक्त, इन धमनियों में से आएगा जितना भी शरीर में अशुद्ध रक्त होता है। तो जब तक ये हमारा ऊपर वाला चैम्बर भरेगा ये वाला, तब तक हमारा ये वाल बंद रहता है और ये भरता रहता है। और जो ये वाला हिस्सा है, ये वाला ये वाला हिस्सा हमारा संकुचित रहता है, यानी कि सिकुड़ा हुआ रहता है। कब तक? जब तक ये ऊपर वाला हिस्सा रक्त से भर नहीं जाता। जैसे ही भर जाता है तो ये सिकुड़ना सिकुड़ना बंद कर देता है और फैलने लगता है और ऊपर वाला रक्त जो है वो इसमें आने लगता है। और जो ये वाल है ये खुल जाता है, ये जो वाल है ये खुल जाता है। जब ये भर जाता है उसके बाद ये वाल खुल जाता है और सारा रक्त नीचे नीचे दाएँ निलय में आ जाता है। अब जब ये भर गया, अब क्या होगा, यहाँ से ये फुफ्फुस धमनी है, यहाँ से कहाँ जाएगा रक्त, फेफड़ों के पास। और फेफड़े क्या करेंगे, फेफड़ों फेफड़ों में क्या होती है, शुद्ध ऑक्सीजन होती है, ताज़ा ऑक्सीजन होती है। तो हमारा जो अशुद्ध रक्त होता है वो उसका ऑक्सीकरण हो जाता है, उसमें जो जितनी उसमें मात्रा ऑक्सीजन की चाहिए वो पर्याप्त हो जाती है, ऑक्सीजन की पूर्ति हो जाती है और हमारा रक्त शुद्ध हो जाता है। फिर क्या होता है, फेफड़ों से दोबारा रक्त हमारे इन्हीं चैम्बर में आ जाता है। सबसे पहले आता है बाएँ बाएँ अलिंद में। तब तक क्या होता है, बायां निलय संकुचित रहता है। जब बायां अलिंद भर जाता है तो ये वाल खुल जाता है और रक्त आ जाता है बाएँ निलय में। और बाएँ निलय में आने के बाद क्या होता है, हमारे सारे शरीर में पूरा जो साफ रक्त है हमारा वो फैल जाता है। तो बाएँ निलय के बाद जैसे यहाँ पे रक्त साफ रक्त आ गया, उसके बाद हमारा रक्त कहाँ जाएगा, ये महाधमनी है, ये महाधमनी है, ये सारी जितनी भी हमारी कोशिकाएँ होती है शरीर की, एक एक कोशिकाएँ जहाँ पे सब मतलब पूरी बॉडी में हमारे रक्त को संचारित करती है। कौन संचारित कर, संचारित करती है, महाधमनी। तो इस तरह हमारे सारे शरीर में रक्त पहुँच जाता है, रक्त पंप हो जाता है, अशुद्ध रक्त एकत्रित होता है हमारे हृदय में और फिर वह शुद्ध होने जाता है फेफड़ों में और फेफड़ों से शुद्ध होकर दोबारा हृदय में आता है और फिर वो महाधमनी द्वारा सारे शरीर में पहुंचा दिया जाता है। तो ये हमारे हृदय का कार्य है। अगर आ, आपको अपने हृदय का, का आकार जानना है तो अपनी मुट्ठी बंद करिए, तो इतना ही आपके हृदय का आकार है। एक व्यक्ति का हृदय का आकार उसकी मुट्ठी के बंद करने पे जो उसका आकार होता है उसके बराबर होता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हृदय के चार कक्ष होते हैं। ये जो ब्लू कलर का आपको हिस्सा दिख रहा है, ये वाला, इन इसमें आता है हमारा अशुद्ध रक्त। शरीर में जितना अशुद्ध रक्त होता है वो इसमें इकट्ठा होता है और ये शुद्ध होकर ये वाला हिस्सा है, इसमें आता है हमारा शुद्ध रक्त। अशुद्ध रक्त कौन सा होता है? जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है, जो हमारे और उसमें ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम होती है, तो वो हमारा हो गया अशुद्ध रक्त। अशुद्ध रक्त हमारा थोड़ा डार्क रेड कलर में होता है और जो शुद्ध होके कलर रक्त जो हमारा आता है फेफड़े फेफड़ों से, वो थोड़ा हमारा लाइट रेड होता है, मतलब ज़रा सा फ़र्क होता है इनके कलर में।
तो जो हमारा ब्लू कलर का ये दिख रहा है, ये हमारा अशुद्ध रक्त है और जो ये रेड कलर में दिख रहा है, ये हमारा शुद्ध रक्त है। तो इसमें आप देख पा देख पा रहे हैं कि इसमें हृदय के चार कक्ष होते हैं। मेन मेन तो आपको बड़े बड़े दो दिख रहे होंगे, एक ये रहा और एक ये रहा। लेकिन इसमें बीच में ये यहाँ पे वाल होते हैं, ये रहा एक वाल एक वाल ये रहा, जो इनको डिवाइड करता है। तो एक एक ये कक्ष हो गया, एक ये हो गया दो, एक ये वाला ऊपर का हो गया और एक चौथा ये हो गया, चार। तो ये चार कक्ष होते हैं, इनमें ही वाल लगे होते हैं जो इनको डिवाइड करते हैं बीच में से। अलग से क्वेश्चन आ जाए तो इसमें आप ऐसे लिख सकते हैं, पहले थोड़ा हृदय के बारे में बता देंगे। हमारा हृदय एक पंपिंग मशीन है, हमारा हृदय एक पंपिंग मशीन की तरह कार्य करता है, जो अशुद्ध रक्त को फेफड़ों में शुद्ध करने तथा शुद्ध रक्त को बाकी पूरे शरीर में पहुंचाने का कार्य करता है। पहले हम हृदय के बता देंगे हृदय क्या काम करता है, उसके बाद हम पॉइंट्स में अलग-अलग बता देंगे। ये चार चार नंबर का आ जाता है, पाँच नंबर का भी आ जाता है, तीन नंबर का भी आ, आ जाता है, तो उस हिसाब से आप लिख सकते हैं। और अपने अपने पास से भी पॉइंट्स बना के लिख सकते हैं कुछ भी। यह तो हमारे यहाँ पे आगे हृदय के मुख्य कार्य आप लिख सकते हैं कि यह अशुद्ध रक्त को एकत्रित करता है, शुद्ध और शुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। ये भी हमने डायग्राम में भी डिस्कस करा था ना कि कैसे ये करता है अशुद्ध रक्त को एकत्रित और अशुद्ध को। थर्ड पॉइंट है, ये हमारे शरीर के अशुद्ध रक्त को शुद्ध करने के लिए हमारे फेफड़ों में भेजता है। यह एक मिनट में साठ से नब्बे बार धड़कता है। तो ये आप कर सकते हैं। ये लिख सकते हैं कि यह, यह रक्त में ऑक्सीजन की पूर्ति करता है, ये भी एक पॉइंट है। तो आप अपने आप अपने पास से भी कुछ पॉइंट लिख सकते हैं, जैसे जो भी हमने हृदय का कार्य किया उसका चित्र देख के उसमें से भी जो भी आपको समझ आए, जैसे अगर ये ज़्यादा बड़ा आ जाता है तो अपने हिसाब से लिख सकते हैं। इतना काफ़ी है आपके, इतना फाइव मार्क्स का एट मार्क्स का भी आ जाएगा तो भी इतने इसमें आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। एक आपको चित्र देख लेना है, उसको उसकी प्रैक्टिस कर लेनी है कि उसका डायग्राम कैसे बनेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।